हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। देखिए आज की वीडियो में हम तीन बातें करने वाले हैं। पहला, अदानी इंटरप्राइजेस का एफपीओ सडन कैसे ओवर सब्सक्राइब हो गया, जबकि रिटेल वालों का सपोर्ट मिला ही नहीं, और उसके बाद भी आज स्टॉक क्यों गिरा है, क्योंकि कल तो बहुत ज्यादा सेंटिमेंट्स थे, उनके दोस्त आ गए, ये वो न जाने क्या क्या। और साथ में बात करेंगे कि भैया Adani group के साथ साथ किस स्टॉक की और नैया डूब रही है, क्योंकि वो भी जानना उतना ही ज्यादा जरूरी है। तो मैं मुकुल अग्रवाल आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जो भी नए लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन हिट कर लें, नोटिफिकेशन ऑन कर लें। और अभी मार्केट में इतनी सारी घटनाक्रम चल रही है तो हर एक अपडेट ट्विटर और टेलीग्राम पर क्विक क्विक डाल रहे हैं जिससे आपको फायदा हो सके। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जुड़ जाइएगा क्योंकि वही लिंक सिर्फ ओरिजिनल है। और उससे पहले थैंक यू सो मच जो आप सबने इतनी सारी जन्मदिन की बधाइयाँ भेजी, तो बहुत अच्छा लगा हमें, दिल से thank you, thank you so much. आप लोगों का ही प्यार और आशीर्वाद है जिसके कारण हम स्माइल और खुश रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसमें कहानी ऐसी है कि हिंडनबर्ग के रिपोर्ट आने के बाद Adani group के स्टॉक में काफ़ी तेजी से फॉल आया, जो आपने देखा। जो अदानी इंटरप्राइजेस का शेयर था वो अपने एफपीओ प्राइस से नीचे आ गया। सभी लोगों को लग रहा था कि अब एफपीओ फ्लॉप हो जाएगा। वहां पर हुआ इसका उल्टा, क्योंकि बात आई कि शायद Adani group यानी गौतम अदानी जी अब प्राइस को नीचे लाएंगे, डेट को चेंज कर देंगे, बट ऐसा हुआ नहीं। उन्होंने कहा जो डेट वही रहेगा और प्राइस भी चेंज नहीं करेंगे, क्योंकि इंटरनल कुछ खिचड़ी पक रही थी। और उस खिचड़ी पकने का परिणाम हुआ कि पूरा सब्सक्राइब नहीं, ओवर सब्सक्राइब हुआ। मगर सब लोग हैरान, आखिर हो कैसे गया। जब मार्केट में सस्ता मिल रहा है तो महंगा किसने बाय कर लिया और क्यों कर लिया। इसमें भी एक लॉजिक है, क्योंकि सिर्फ नाम में लॉजिक नहीं है कि इसने बाय कर लिया, वहां पे भी एक बिग लर्निंग है कि महंगा क्यों बाय किया। तो सबसे पहले डेटा से समझते हैं कि भैया डेटा ये कहता है कि क्यूआईबी ने 126%, एनआईआई ने 332%, रिटेल ट्रेडर ने सिर्फ 12%, एम्प्लॉइज ने 53%, तो टोटल हुआ 112% का सब्सक्रिप्शन। तो जैसा कि आप देख रहे हैं एनआईआई और क्यूआईबी का सब्सक्रिप्शन सबसे ज्यादा रहा। मतलब जितना एनआईआई को ऑफर किया गया था उससे 3 गुना ज्यादा एप्लीकेशन आया। वहीं रिटेल वाले 12% सब्सक्राइब हुए, यानी वो दूर बैठे थे, उन्हें भैया था कोई इंटरेस्ट नहीं। अब एनआईआई में आते हैं तो ultra high net worth individual, तो यहां पर मीडिया के अनुसार एनआईआई में जो इन्वेस्ट हुआ है, जैसे बिजनेस स्टैंडर्ड में खबर आई, वो नाम आ रहे हैं Ambani, सज्जन जिंदल, सुनील मित्तल, सुधीर मेहता, पंकज पटेल। इन लोगों ने अदानी इंटरप्राइजेस के एफपीओ में पार्टिसिपेट किया और उसको फ्लॉप होने से बचाया। अब यहाँ पर एक सवाल आता है कि आखिर ये बिग इन्वेस्टर ने ओपन मार्केट से क्यों बाय नहीं किया? क्योंकि बिजनेसमैन के लिए तो पैसा इंपॉर्टेंट होता है, तो ओपन मार्केट से करते सस्ता मिलता, तो एफपीओ में क्यों गए? वो तो हाई प्राइस था। यह है ना मास्टर स्ट्रोक। तो इसके दो रीजन। पहला रीजन, ट्रेडेबल शेयर की कमी होना। आपको पता है मैं लगातार Adani group पे वीडियो बना रहा हूं रोज साढ़े आठ बजे। अगर आपने नहीं देखी हो तो प्लीज चैनल पे जाके देखें, क्योंकि ये मैटर समझना बहुत ज्यादा जरूरी है ट्रेडेबल शेयर की। फिर भी हम अदानी इंटरप्राइजेस के बारे में बात करते हैं कि प्रमोटर होल्डिंग है 72.62%, एफआईआई के पास है 15.39%, डीआईआई के पास है 5.45%, पब्लिक के पास बचा कितना 6.53%। तो यानी इस वजह से क्वांटिटी क्या है पब्लिक के पास बहुत कम। तो ओपन मार्केट से बाय कैसे करते, क्वांटिटी तो है ही नहीं, यानी लेने जाते तो बहुत लंबा वक्त लगता, और लंबा वक्त लगता तब तक में प्राइस भी ऊपर हो जाते। जब अगर लेंगे ओपन मार्केट से और डिमांड आएगी और सप्लाई कम रहेगा तो प्राइस तो भाग जाएंगे और ले भी नहीं पाएंगे क्योंकि जितना लेना है। तो this is the one big reason जिसके कारण इन्होंने लिया। तो यानी इनको क्या लगता है, कंपनी अच्छी लगती है जो इनका है। लेकिन यहां पर एक दूसरा रीजन भी हो सकता है कि कॉर्पोरेट रिलेशन, मतलब Adani group अपने बिजनेस ग्रुप से अच्छा रिलेशन मेंटेन करता है, तभी तो उन्होंने भरोसा निभाया, भरोसा किया और इन्वेस्ट किया। यानी एक बुरे वक्त में सब लोग साथ आए और एक कंपनी को बचाने की कोशिश की, उसके I P, अ, एफपीओ को बचाने की कोशिश की, क्योंकि अगर कोई बाहर से इंसान आ रहा है, सडन अटैक कर रहा है, तो मिलकर सपोर्ट करना जरूरी है, मतलब दोनों में से जो भी हो। तो इस पॉइंट से हमें सीख मिलती है कि बिजनेस में कंपटीशन होते हुए भी कैसे रिलेशन को बनाकर रखते हैं, ताकि बाहर से अगर कोई अटैक करे तो आप अपने पीयर ग्रुप से सपोर्ट ले सको, बिजनेस भी ग्रो करो और कंपटीशन भी हेल्दी रहे, ना कि दुश्मनी वाला। तो उम्मीद करता हूं यहां तक समझ चुके होंगे अदानी इंटरप्राइजेस के एफपीओ की कहानी और महंगे में भी क्यों लिया उसकी कहानी। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा जिससे प्यार आए और हमें समझ में आए कि आपको समझ में आ गया है। साथ में अगर डीमेट ट्रेडिंग अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप अगर ओपन करते हैं तो स्पेशल टेलीग्राम में ऐड कर दिया जाएगा, गूगल फॉर्म ओपन करने के बाद भर दीजिएगा। अब सवाल आता है कि ये सब तो हो गया, मार्केट में सेंटिमेंट्स भी बहुत अच्छे आ गए, शेयर में सब होना चाहिए था, बट आज बजट भी अच्छा आया, शेयर भी अच्छा चल रहा था, फिर Adani group क्यों गिर गया? तो वहां पर दूसरा बम फूटा। वो रिपोर्ट आई क्रेडिट सुइस ने, उन्होंने हिंडनबर्ग रिपोर्ट आने के बाद Adani group के बॉन्ड को लेने से मना कर दिया। इन्वेस्टमेंट बैंक ने इसे जीरो वैल्यू का बताया और इस रिपोर्ट को आने के बाद 25% 30% तक अदानी के शेयर गिर गए। यानी अब इसमें Adani port, Adani green energy, Adani electricity Mumbai, Adani electricity Mumbai limited, ऐसी कंपनियाँ शामिल हैं। ये ब्लूमबर्ग की एजेंसी से रिपोर्ट है, ध्यान से, ब्लूमबर्ग की एजेंसी से। लेकिन यहाँ पर एक मास्टर स्ट्रोक ध्यान रखने का है कि अदर बैंक, यानी सबने ऐसा नहीं किया है, जो अदर बैंक है वो continue to lend against Adani debt, बाकी सब सही है। जो बाहर के दूसरे लोग बॉन्ड पे करते हैं वो वहाँ तक दिक्कत नहीं है, उन्होंने कुछ नो कुछ नहीं, जो है वैसा चल रहा है। अब यहाँ पर एक चीज समझने की जरूरत है कि जब एक प्राइवेट बैंक लेंडिंग वैल्यू को जीरो करता है तो वहाँ पर सिंपल सा मतलब होता है कि जो क्लाइंट हैं उन्हें टॉप अप करना पड़ता है, पैसे कैश डालना पड़ता है या अनदर फॉर्म में कोलेटरल डालना पड़ता है। और अगर वो फेल हो गया तो सिक्योरिटी कैन बी लिक्विडेटेड, यानी उन्हें खत्म, लिक्विड कर दिया जाता है। तो ये है वो डर जिसके कारण सारा खेल हो गया और भयंकर वाला जो लगातार गिरावट है वो आप देख रहे हो। लेकिन अब इस कारण एक और नया ड्रामा हो गया, वो नया ड्रामा हो गया, आपने देखा पीएसयू बैंकिंग सेक्टर में सेलिंग, और उसमें सबसे धमाका खेल आया एसबीआई का। एसबीआई है लीडर, पैसा लाने मैंने बोला ना, मैंने वो जो पूरी वीडियो की सीरीज बनाई है उसमें ये सब डिस्कस किया है। तो वहाँ पर खेल किसने कर दिया? वहाँ पर खेल कर दिया एसबीआई ने, सॉरी मतलब कर्ज लिया हुआ है जहाँ से, और उसको ले लेके आने वाला लीडर बॉस, बॉस कौन है? एसबीआई। तो SBI, Punjab National Bank, Union Bank of India, Indian Bank, Indian Overseas Bank पाँच से दस परसेंट गिर गए। तो इस तरीके से याद रखिए, यहाँ पर समझना क्या है, जब तक मामला ठंडा ना हो और जब तक ऐसी ऐसी न्यूज निकलेगी तो Adani group तो गिरेगा ही, पीएसयू बैंक भी गिरेगा, क्योंकि रिलेटेड है, मार्केट सेंटीमेंट से चलता है। जैसे ही बुरी न्यूज बंद हो जाएगी, सब कुछ सही हो जाएगी, तो बैंक कहीं से खराब नहीं हुआ है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कहीं से खराब नहीं हुआ, ये बात को आप समझ लीजिएगा। ये एक पेनिक सेलिंग होती है just due to bad news, क्योंकि उस समय भैया किसी कुछ नहीं समझ आता, बस लगता है बेचो भागो बेचो भागो, यही कहानी समझ में आती है। और जब Adani group की बात आती है तो उसके बारे में तो हम एक जमाने से कहते आ रहे हैं कि मेरे को उसमें इन्वेस्टमेंट समझ ही नहीं आती। वहाँ पर जो समझ में आता है वो सिर्फ है स्विंग ट्रेडिंग। आज बहुत लोगों की दुआएँ हैं, लोग कह रहे हैं सर अब समझ में आ रही है बात कि आप क्या कह रहे थे उस समय नहीं समझ में आ रहा है। तो मैं, अरे अपन पैसा कमाने हैं, अपन क्या है रिटेल भाई है, अपने पास पैसा कम है, पैसा कम है तो अपन रिटेल भाई है, रिटेल भाई है तो अपन सेफ खेलेंगे ना, वो जुआ बाजारी वाला काम क्यों करेंगे कि जहाँ पर रिस्क हो, क्योंकि पैसे फंस गए, अब जैसे फंस गए लोगों के तो अब निकलने मुश्किल। तो ये कई सारी चीजें हैं। जब हमें, मेरे दादाजी एक बात कहते थे, जब सीधी उंगली से घी निकलता है तो उंगली को टेढ़ी क्यों करना, क्योंकि मार्केट में क्या करना है, सर्वाइव जिंदगी भर करना है। दो दिन के लिए तो आए नहीं है कि दो दिन में चकाचौंध सडन पैसा बन रहा है, दौड़ भाग कर लिए, तो वो नहीं करना है। तो सडन रुकने के लिए क्या है, धीरे धीरे चलना, मीठा मीठा चलना, छोटे छोटे बेबी स्टेप लेने, तो हमें कोई हटा नहीं सकता है। तो ये थी समरी, I hope मैंने सब क्लियर कर दिया। उसके बाद भी अगर आपके दिमाग में कोई अदानी पोर्ट को लेकर, सॉरी Adani group को लेकर सवाल हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं।
मैं कोशिश करूंगा अगले वीडियो में कवर करने की। और वीडियो को जरूर शेयर कीजिए मेरे दोस्त, पूरा इंडिया परेशान है, उन्हें एक सच्ची और अच्छी इंफॉर्मेशन आप सब पहुंचा सकते हो सोशल मीडिया पे वीडियो को शेयर करके। Thank you, जय हिंद, जय भारत।